है एवरिवान बूर्निंग कैसे हो आप से वो पीवाल अर्गुट मैं भी अच्छी हूं तो अभी बज रहें सुभे के नौ और अभी से मैं अपना ब्लॉक स्टार्ट कर रही हूं मैं उटके थी थोड़ी तेर पहले तो थोड़ा वो प्रानायम बनायम करके अभी मैं जारी हूं ब्रेक्फस्ट करने तो मैंने सोचा सुभे से मैं अपना ब्लॉक स्टार्ट कर रही हूं तो अभी चलिए मैं दिखाती हूं कि मैं ब्रेक्फस्ट पर क्या बनाती हूं बने रह यहां पर मैं किचन में आ चुकी हूँ और अभी में ब्रेकपस्ट की तयारी कर रही हूँ मैं आज सोच रही हूँ पोहा बनाऊंगी सबजी डालके बेंगॉली में हम इसको चीडियर पुलाओ बोलते हैं तो वेजिटेबल्स मैंने यहां पर दिखे कट कर लिया है मैंने जैसे ही ओयल करम हो गया मैं यहां पर सब्जी डाल देहीं हूँ इसमें वडिगे मैं थोड़ा डरती हूं इसलिए मैं थोड़ा भाग भाग कैसे डालती रहती हूं और मैं सब्जी चीटे आते हैं तो मुझे बहुत लगता है इससे तो यह रिखिए अभी मैं इसको धीरे- यहां प्रश पकाने के लिए मैं यहां पर नमक डाल रही हूं उसके बाद में जब चीरा यूज लमभी तो तब में उसमें और नमक ढलाँ अभी मैं यहां पर ब्याच और हरी मिर्च छोटा चोटा करके ने कैट कर रहा तो उसको मैं इहां पे एड्र कर रही हो और मिला दुंगी इन सब चीदों को अच्छे से मैं इस छीडरा फ्लैटन राइस तो ले लिया है औरिसको मैं भी थोड़ा से वाश कर लोगी हो मेरा यहां पर मैंने पतला वाला जो आता है ना चीरा वो लिया था तो इसलिए मैं इसको सिर्फ ठंडे पानी से दो-तिन बार वाश कर रही हूं अगर आपके पास सक्त बाला हो तो आप इसको थोड़ा सा गरम पानी में डुबो के रख सकते हैं तब भी बहुत अच्छा बनत और अभी अच्छी अच्छी हल्के हातों से इसको मिला दोंगे तो यह दिखे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूं अभी इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी यूज़ कर रही हूं अब हल्दी के बीना भी इसको बना सकते हो मैं थोड़ा कलर के लिए आप हल्दी मैंने यूज़ किया है और अभी मैं डाल रही हूं फिर से इसमें नमक क्योंकि अभी थोड़ा नमक इसमें चाहिए होगा मैंने जैसे चीरा एट किया है और मैं डाल रही हूं थोड़ा सा चीनी यह डिशना थोड़ा मीठा थोड़ा नमकिन ऐसे बनता है तो इसलिए इसमें चीनी डालना बहुत ज़रूरी है तब जाके इस डिसका असली टेस्ट आता है कि इस तरफ मेरा चाय भी बन रहा है तो तेखिए चाय भी करीब करीब बन ही चुका है मैंने लिकर बना लिया है इसका तो हमारा ब्रेकपस्ट अभी रेड़ी है हम चाय और यह पोखा लेंगे ब्रेकपस्ट में तो मेरा ब्रेकपस्ट बन चुका है मैं कर लेती हूं इसके बाद मैं आप लोगों से अभी ब्रेकपस्ट करने के बाद हम दोनों अभी किचन में आये हैं क्योंकि आज हम दोनों को खाना बनाना है मेरे हस्बेंड एक स्पेशियल पनीर का डिश बनाएगा इसलिए वह जीरा और धनिया है ना होल जीरा और धनिया उसको और दो लाल मेट उसको ड्राइड रोस्ट करेगा पहले तो वहीं इसका वह तैयारी कर रहा है और एक तरफ में डाल को धूखके प्रेशर पुकर में डाल के सीटी लगा लोंगी तो एक तरफ यह डेडी होते होते मेरा डाल भी बन जाएगा तो यही प्रलान है हम दोनों ऐसे साथ में काम करते रहते हैं कभी वह प्री रहता है तो वह मुझे हैल्फ कर देता है और उसको मजा आता है खाना बनाने में तो कभी-कभी वह अपना अच्छा वाला जो उसको आता है वह बना के मुझे खिलाता है तो यह दिखिए यह मसाला हमने ड्राइय रोस्ट कर लिया और एक तरफ इसने दो टाइप का प्यास को काटा है थोड़ा लंबा लंबा थोड़ा एकदम बारिक प्याज लसन को ग्रेट कर लिया है और हरी मिट्स को छोटा-छोटा करके कर लिया है साथ में यहां पर यह पनीर को क्यूब्स में कर रहा है आपको जैसा चाहिए आप वैसे कट कर सकते हो यह यहां पर क्यूब्स में कट कर रहा था पनीर को अब यह देखिए उजो मसाला है उसको मैंने टुखा ग्राइंड कर लिया और थोड़ा सा पानी डालके इसको में पेस्ट बना लोगी अभी मैं क्या कर रही हूं जो पनीर के पीसे को कट करके रखा है उसमें मैं थोड़ा सा नमक और हल्दी डालके मिक्स करके दे रही हूं क्यूंकि इसको अभी फ्राइ करना है पनीर को तो इसलिए यह रिखिए इसको अच्छे से मिक्स कर रहा है तो मैंने इसको mix करके दे दिया अभी पनेर को धीरे धीरे अच्छे से फ्राइ करना है तो मेरियम आज पर अच्छे से चारो तरफ से पनेर को अच्छे से फ्राइ कर लेना है और उसके बाद निकाल के शाइड में रख देना है कि आपी थोड़ा सा ओयल और एड़ करना है और इसमें जाएगा एक तेजपत्ता थोड़ा सा जो कट हुआ प्याज लसन अद्रक और हरी में वह सब यहां पे जा रहा है एक एक करके अभी इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और इसको अच्छे से दीरे-दीरे फ्राई करना है इसमें अभी टोमेटो भी एड़ कर दिया है कि यह जब थोड़ा सा फ्राई हो जाए तो इसमें मसाले डालने हैं हल्दी लाल मिच पाउडर थोड़ा सा जीरा और धनिया का पाउडर थोड़ा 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 अभी इसको फिर से अच्छे से पर मिक्स करेंगे उसके बाद नमक डालके फिर से एक बड़ मिक्स कर देंगे यहां पर कश्मीरी रेट चिली भी डाल दिया है कलर आने के लिए अच्छे से अभी इसमें जा रहा है बाटर अच्छे से इसको मिला देना है और अभी इसमें जो पेस्ट किया हुआ मसाला है वह हम लोग डाल रहे हैं अभी इसको अच्छे से पकाना है मसाले को कि यह दिखिए अलग हो चुका है मसाला अच्छे से पक चुका है इसमें अभी थोड़ा सा गड़म मसाला पावडर रैट किया है कि फिर से इसको अच्छे से मिला के अभी इसमें आपको जितना करी रखना है उस हिसाब से पानी डाल देना है और पानी डालने के बाद पनीर डालके पांच मिनित जिस्क बुगल करना है और आपका डिश रेडी हो जाएगा तो यह दिखिए मसाला अच्छे से पक गया है अभी इसमें पनीर को एट कर देंगे मिला देंगे अच्छे से पनीर को और अब ही इसमें पानी डालके पांच मिनित बॉल होने के लिए रख देंगे तो डिश पूरा हम लोगों का रेडी हो जाएगा तो यहां पर यह बन चुका है अभी इसको बाउल में रख देंगे अलग से तो यह बिलकुल रेडी हो चुका है अभी मैं यहां पर सारा जो बर्तन बर्तन साफ करने का काम है वो खतम कर लोंगी धीरे-धीरे एक तरफ मेरा डाल हो चुका था तो दूसरे तरफ मैंने सबजी बिठा दिया है बीन जालू फ्राई मैं कर रही थी तो वही मैंने इधर एक चुले पर बिठा दिया और साथ मे सारा काम में खतम कर लोंगे अभी कर दो आएो प्रह पाइखे थार आज़ रदोस्के काुड़र में इस बें काुड़ स्थ plाइजर चार, ही अरड़र आज़ तो यह देखिए यह रहा मेरा आज का लंच पनेर की करी दाल प्लेन दाल और यह सबजी तो आपको मेरा वीडियो कैसा लग रहा है जरूर बताना और चैनल में नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल आपको ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो और भी मिलते रहेंगे लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मैंने चैनल को आपके दोस्तों के साथ शेयर भी कीजि मिलती हो फिर से एक नए व्लॉक के साथ तब तक के लिए बबाई